नमस्कार दोस्तो ओट एक्सपर्ट डायरी में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम डिटियल कमपैरिजन करने जा रहे हैं ओट एक्सपर्ट डायरी को बिल्गुल सब्सक्राइब कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़ सकते हैं क्योंकि हम हर तरह से कोसिज करेंगे कि आपका पैसा वेस्ट ना जाए आप एक वैल्यू फोर मनी प्रोडेक्ट ही खरीदें तो चलिए दोस्तों दोनों ही वाइक्स के इंजन से स्टार्ट करते हैं टीवेस रेड़ोन में आपको 110cc का फोर स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर टू वोल एर कूल्ड इंजन मिलता है जो 8.19 PS जेनरेट करता है 7350 RPM पर 8.7 NM ट्रोक जेनरेट करता है 4500 RPM पर इस वाइक में आपको 4-speed manual gearbox मिलता है इधर बजाज CD 110 में आपको 115cc का सिंगल सिलेंडर टू वोल एर कूल्ड इंजन मिलता है जो 8.6 PS जेनरेट करता है 7000 RPM पर 9.8 NM ट्रोक जेनरेट करता है 5000 RPM पर इस बाइक में भी आपको 4-speed manual gearbox मिलता है तो वैसे तो दोस्तों इंजन के मामले में दोनों ही रेडोन से आगे है बात कर लेते हैं दोनों बाइक से डाइमेंचन की सीटी 110 की वीर्थ है 753 mm, लेंथ 1998 mm, हाइट 1088 mm, सीट हाइट 810 mm, ग्राउन की लिएंज 170 mm, वील बेस 1285 mm, करव वेट 118 kg, फ्यूल टैंक कैपेसिटी 10.5 लिटर किदर बात करें टीवेस रेडोन के डाइमेंचन की वीर्थ है 705 mm, लेंथ 2025 mm, हाइट 1080 mm, वील बेस 1265 mm, फ्यूल टैंक कैपेसिटी 10 लिटर, ग्राउन की लिए रेंच 180 mm, वेट है बाइक का 118 kg, तो दोस्तों वैसे तो डाइमेंचन में भी कोई ज़्यादा बड़ा डिफ 110 के फ्रेंट में आपको 278, 17 का और रियर में 3.008, 17 का ट्यूब वाले रेडियल टायर मिलते है, 17 इंच अलोई वील के साथ, और यदर बात करें रेडोन के टायर साइज का, यहाँ पर आपको 278, 18 और रियर में 3.00 आर अलोई वील के साथ, यहाँ पर आपको ट्यूब में सेम है और दूसरा सबसे बढ़ा डिफरेंट है CT 110 में आपको ट्यूब वाले टायर मिलते हैं रेड़ोन में आपको ट्यूब लेश टायर मिलते हैं यह भी कोस्ट कटिंग की गई है क्योंकि वह एक चीप प्राइज में बाइक बनाई गई है और रेड़ोन एक मजबूत ब ब्रेक और दूसरा फरेंट में डिस्क ब्रेक रियर में ड्रम ब्रेक लेकिन CT 110 में आपको कोई भी डिस्क ब्रेक वाला वेरेंट नहीं मिलता बात करें दोनोई वाइक्स के सस्पेंशन सेटफ का रेड़ोन के फरेंट में आपको टेलिसकोपिक ओल डेम्ट सोक के फरेंट में आपको हाइडरोलिक टेलिसकोपिक 125 mm ट्रेवल और रियर में इस्पिरिंग इन इस्पिरिंग सस्पेंशन मिलते हैं तो भाइए यहां पर बीना किसी डाउट के और बीना किसी कन्फियूजन के टीवेस रेड़ोन में आपको सस्पेंशन बहुत ज्यादा बै हाईएजन में ही इंडिकेटर मिलते है बात करें इधर रेडोन के इलैक्ट्रिकल्स का यहां पर आपको हेलोजन हेर्लाइट मिलती है हेलोजन में ही टेल लाइट मिलती है अब बात करते हैं दोनों बैक्स की टोपिश पीड़ का वैसे तो कंपनी क्लेम करती है 90k mph लेकिन दोनों बाइक्स 95 KMP तक चली जाती हैं और सेटी 110 से आपको लगबग 70 KMP और टीवेस रेड़ों से आपको 68 to 70 KMP माईलेज आराम से मिल जाता है अगर आप इन दोनों बाइक्स को सही से राइड करेंगे तभी इतना माईलेज मिल पाएगा क्योंकि यह दोनों बाइक कम्यूट प्राइज लगबग इंडिया की किसी भी सिटी में 83,500 से लेकर 84,000 रुपे तक जाता है और टो वेरियंट डूल टोन डिश्क ब्रेक वाले का ओं रोड इंडिया की किसी भी सिटी में 90,900 से लेकर एक लाख रुपे तक जाता है और इधर बात करें बजाच सिटी 110 CC के प्रा 70,000 से 75,000 रुपे तक जाता है दोस्तों अगर आपका बजट कम है और आपको लुक्स स्पीड ये सब ज्यादा मैंटर नहीं करता आपको एक नॉर्मल बाइक चाहिए जिसको आप नॉर्मल स्पीड में डेली यूज कर सकें और अपना काम चला सकें तो आपको बिल्कुल CT 110 की ये और जाना चाहिए क्योंकि उसमें आपको ठीक ठाक ही लुक मिल जाते है और कम प्राइस में आपको बाइक भी मिल जाती है लेकिन हाँ दोस्तों अगर आप बाइक को थोड़ा तेजी स्पीड में चलाते है और आपको डिसक ब्रेक भी चाहिए और उसके साथ बाइक के भी चाहिए तो आपको बिल्कुल टीवेस रेडोन के और जाना चाहिए क्योंकि वो CT 110 से कहिना कहीं मजबूत भी है और सीधी सी बात है जब प्राइस ज्यादा है तो मजबूत तो होगी तो दोस्तो दोनों ही बाइक का डीटिल कंपेरिसन करेंगे बाद जो निचोड निकला है उसमें TVS रेडोन बिल्कुल विनर है बाकी आप कैमेंट करके जुरूर बता सकते हैं आप दोनों में से कौन सी बाइक खरीदने वाले हैं